नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jssc CGL परीक्षा में धांधली के आरोपों पर आयोग ने कहा प्रश्न पत्र लीक के प्रमाण दे। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष प्रशांत कुमार ने नामकुम स्थित झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय परिसर में बुधवार को प्रेस वार्ता को संबोधित किया। प्रेस वार्ता के माध्यम से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष ने स्पष्ट किया है कि 21 और 22 सितंबर को आयोजित jssc CGL परीक्षा को लेकर फैलाई जा रही भ्रांतियाँ पूरी तरह से निराधार है एवं परीक्षा के दौरान और परीक्षा के बाद अपनी बरती गई सावधानियों को विस्तार से बताया। जेएसएससी के अध्यक्ष ने कहा है कि परीक्षा के लिए कुल छह लाख उनचालीस हजार नौ सौ वैध आवेदन प्राप्त हुए। आयोग द्वारा सभी प्राप्त हुए वैध आवेदक का प्रवेश पत्र जारी किए गए एवं 21 एवं 22 सितंबर को राज्य के सभी जिले में बनाए गए 823 परीक्षा केंद्रों पर तीन तीन पालियों में परीक्षाएँ ली गई। इस परीक्षा में कुल उपस्थित उम्मीदवारों की संख्या तीन लाख चार हजार सात सौ उनहत्तर रहे। आयोग द्वारा परीक्षा के आयोजन हेतु सभी परीक्षा केंद्रों पर पंद्रह हजार दो सौ छत्तीस सीसीटीवी कैमरा और बानवे सौ सत्रह जाइमर लगाए गए थे। सभी परीक्षा केंद्र पर परीक्षा निष्पक्ष, कदाचार एवं शांतिपूर्ण संपन्न हुआ। उन्होंने कहा है कि अगर प्रश्न पत्र लीक होने के मामले का प्रमाण मिलता है तो आयोग जांच करने को तैयार है। उन्होंने बताया है कि प्रश्न पत्रों की प्रिंटिंग से लेकर परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थियों को प्रश्न पत्र दिए जाने तक की सारी प्रक्रिया को सीसीटीवी कैमरे में कैद किया गया है। अपने हमशक्ल मुन्ना लोहरा से मिले सीएम हेमंत। झारखंड के cm Hemant Soren से बुधवार को कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में उनके हमशक्ल हटिया के रंगमंच कर्मी मुन्ना लोहरा से मुलाकात हुई है। उन्हें देख मुख्यमंत्री हैरत में पड़ गए। मुन्ना लोहरा ने उनसे कहा है कि ईश्वर की कृपा है कि मैं आपके जैसा दिखता हूं, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूं और आपको अपना आदर्श मानता हूं। मेरा सौभाग्य है कि आज मुझे आपसे मिलने का अवसर प्राप्त हुआ। आपसे मिलना भी मेरे लिए सपने पूरे होने जैसा है। इस मौके पर उन्होंने मुख्यमंत्री को रंगमंच के कलाकारों की समस्याओं से अवगत भी कराया। सीएम हेमंत ने पीएम मोदी को लिखा पत्र, एक लाख छत्तीस हजार करोड़ की मांग। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पीएम मोदी को पत्र लिखा है। उन्होंने अपने पत्र में बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ की मांग की है। झारखंड के सीएम ने अपने पत्र की प्रतियां सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी साझा करते हुए लिखा है कि हमारी मांग सिर्फ न्याय की है, विशेषाधिकार की नहीं। झारखंड के लोगों ने अपने राज्य के लिए लंबा संघर्ष किया है और अब हम चाहते हैं कि हमारे संसाधनों एवं अधिकारों का उचित उपयोग हो। उन्होंने कहा है कि झारखंडियों का हक मांगो तो ये जेल डाल देते हैं, पर अपने हक के लिए हर कुर्बानी मंजूर है। cm Hemant Soren ने ट्वीट कर कहा है कि हम भाजपा के सहयोगी राज्यों की तरह स्पेशल स्टेटस नहीं मांग रहे, न ही हम कुछ राज्यों की तरह केंद्रीय बजट का बड़ा हिस्सा मांग रहे, हमें बस हमारा हक दे दीजिए, यही मांग है।
झारखंड कृषि ऋण माफी योजना कार्यक्रम को लेकर रूट जारी। धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में गुरुवार को झारखंड कृषि ऋण माफी योजना कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिसमें cm Hemant Soren शामिल होंगे। इस समारोह में बड़ी संख्या में लाभुकों और अतिथियों के सम्मिलित होने की संभावना है। इस कार्यक्रम के मद्देनजर विभिन्न जिलों से कार्यक्रम में भाग लेने के लिए आने वाली बसों और अन्य वाहनों का रूट लाइन और पार्किंग की व्यवस्था की गई। इसे लेकर ट्रैफिक एसपी के द्वारा आदेश जारी किया गया है। बता दें, गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, रामगढ़, गुमला और रांची के बेड़ो, खलारी और ओरमांझी की तरफ से आने वाली बस काठीटाड़ से रिंग रोड चौक से बाएं होते हुए दलादली रिंग रोड होते हुए बालालोंग मोड़ से बाएं धुरवा डैम होते हुए धुरवा बस स्टैंड से बाएं सखुआ बागान में बस पार्क होगी। वहीं दुमका, देवघर, जामताड़ा, गोड्डा, पाकुड़, साहेबगंज से आने वाली वाहन नेवरी रिंग रोड चौक से बाएं होते हुए रामपुर रिंग रोड होते हुए तुपुदाना से हटिया चांदनी चौक से प्रोजेक्ट भवन होते हुए धुरवा भाग गोलचक्कर पूर्वी भाग मैदान के पास पार्क होगी। Hemant Soren ने आरएसएस की तुलना चूहों से की। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस की तुलना चूहों से की है और भारतीय जनता पार्टी व आरएसएस पर चुनावी फायदे के लिए राज्य में सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करने का आरोप लगाया। साहेबगंज जिले के भोगनाडीह में एक जनसभा को संबोधित करते हुए सोरेन ने दावा किया है कि भाजपा हिंदू और मुस्लिम समुदाय में द्वेष के बीज बो रही है। उन्होंने विशेष तौर पर असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा के इसमें शामिल होने का दावा किया। बता दें, रांची से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भोगनाडीह जनसभा को संबोधित करते हुए सोरेन ने कहा, आरएसएस चूहों की तरह राज्य में घुसपैठ कर इसे बर्बाद कर रहा है। झारखंड के पारा शिक्षकों की चार प्रतिशत मानदेय बढ़ोतरी रोकी। झारखंड के पारा शिक्षकों की जनवरी 2024 से चार प्रतिशत मानदेय बढ़ोतरी रोक लगा दी गई है। जिलों को दिसंबर 2023 के आधार पर ही अगस्त महीने के मानदेय का भुगतान करने का निर्देश दे दिए गए हैं। कैबिनेट के निर्देश के बाद भी नगर निगम क्षेत्र के पारा शिक्षकों की जनवरी 2023 से लंबित मानदेय का भुगतान नहीं हुआ। वहीं सहायक अध्यापकों के मानदेय भुगतान में लापरवाही और नौकरशाह के तानाशाही रवैया पर राज्य के साठ हजार सहायक अध्यापकों में रोष जताया है। सिद्दीकी शेख ने कहा है कि इतनी बड़ी संख्या में सहायक अध्यापकों का जनवरी 2024 से मिलने वाले चार प्रतिशत वार्षिक इंक्रीमेंट पर रोक लगा दी गई। वहीं धनबाद, गुमला, जामताड़ा, बोकारो, हजारीबाग समेत कई जिलों के प्रखंड लेखपाल ने आकलन उत्तीर्ण सहायक अध्यापकों की दस प्रतिशत मानदेय वृद्धि भी रोक दी। शहरी क्षेत्र के सहायक अध्यापकों को दो वर्ष से वार्षिक इंक्रीमेंट का लाभ कैबिनेट से पारित होने के बाद भी नहीं मिल रहा। वहीं पंचायत के अधीन सहायक अध्यापक के इंक्रीमेंट रोकना विभाग की तानाशाही है।
झारखंड में होमगार्ड जवानों को सात साल का बकाया देना चुनौती। होमगार्ड के जवानों को समान काम के लिए समान वेतन भत्ता से संबंधित बकाया राशि का भुगतान राज्य सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती बन गई है। मुख्यमंत्री Hemant Soren के दिए निर्देश के बाद इन जवानों का दैनिक कर्तव्य भत्ता पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर प्रतिदिन एक हज़ार अठासी रुपये किया जा चुका है। इधर हाई कोर्ट ने 23 अगस्त 2024 के दिए अपने एक फैसले में 25 अगस्त 2017 से जवानों को बकाया राशि भुगतान करने का निर्देश दिया है। यह निर्णय 10 अगस्त 2024 की तिथि से लागू होगा। इस मामले में राज्य सरकार को अब 27 सितंबर को हाई कोर्ट में अपना पक्ष रखना है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक 25 अगस्त 2017 से लेकर सात वर्षों तक बकाया राशि जो आकलन किया गया है, वह कम से कम 400 करोड़ तक है। इतनी बड़ी राशि देना सरकार के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती बन गई है। चंपाई सोरेन की सुरक्षा में तिरसठ जवान व पाँच वाहन, सुरक्षा में कटौती नहीं। झारखंड के पूर्व सीएम चंपाई सोरेन की सुरक्षा में कटौती करने की खबर चलने के बाद झारखंड पुलिस ने अपना बयान जारी कर दिया है। झारखंड पुलिस मुख्यालय द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि चंपाई सोरेन की सुरक्षा में तिरसठ जवान और पाँच वाहन प्रतिनियुक्त हैं। उनकी सुरक्षा में कोई कटौती नहीं की गई। जारी बयान में कहा गया है कि पूर्व मुख्यमंत्री सुरक्षा में उनके सुरक्षा श्रेणी के अनुरूप ही सुरक्षा उपलब्ध है। पूर्व सीएम चंपाई सोरेन जेड प्लस श्रेणी के लिए अनुमान्य थे। वर्तमान में सोरेन को जेड प्लस श्रेणी सुरक्षा प्राप्त है। पुलिस मुख्यालय द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि चंपाई सोरेन के साथ कुल तिरसठ पुलिस पदाधिकारी और कर्मी तैनात हैं। इसके अलावा उनके बेटे बाबूलाल सोरेन के पास भी दो बॉडीगार्ड और उनके सलाहकार धर्मेंद्र गोस्वामी उर्फ़ चंचल गोस्वामी के पास तीन बॉडीगार्ड और एक आवास गार्ड उपलब्ध है। कुल मिलाकर तिरसठ प्लस दो प्लस आठ तिहत्तर सुरक्षा बल उपलब्ध हैं। झारखंड में खुलेगा एक और कोयला खदान। हजारीबाग के गोदुलपारा खनन परियोजना के तहत सेक्शन 19 लगाए जाने की प्रक्रिया पूरी हो गई है, जो खनन शुरू होने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। इस कदम से झारखंड में एक और खदान खुलने का रास्ता साफ़ हो गया है। इससे रैयतों को मुआवजा में प्रति एकड़ चौबीस लाख छप्पन हज़ार नौ सौ छियासी रुपये मिलेंगे। इस खदान के शुरू हो जाने से स्थानीय लोगों को रोज़गार के नए अवसर मिलेंगे। बता दें, इस कोल परियोजना से ज़िले और राज्य को लगभग 500 करोड़ रुपए प्रति वर्ष का राजस्व मिलने का अनुमान है। वहीं इस लाभ से प्रशासन अनेक लाभप्रद और कल्याणकारी कार्यक्रम शुरू कर सकेगा। परियोजना से प्रभावित लोगों के पुनर्वास के लिए भी चंदौल गाँव में एक सौ इकसठ पॉइंट नौ नौ एकड़ ज़मीन का अधिग्रहण किया जा चुका है। झारखंड पुलिस बहाली में घटेगी निर्धारित दौड़। झारखंड पुलिस में करीब पाँच हज़ार सिपाहियों की बहाली होनी है। इसको देखते हुए पहले से दौड़ के लिए तय समय सीमा में बदलाव के लिए पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार को दो प्रस्ताव भेजा है। इस पर 26 सितंबर को मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। बता दें, उत्पाद सिपाही की बहाली के लिए हुई शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान सोलह अभ्यर्थियों की मौत होने के बाद पुलिस मुख्यालय ने यह कदम उठाया है। बता दें कि 10 किलोमीटर की दौड़ लगाने के दौरान ही अधिकांश अभ्यर्थियों की तबीयत खराब हुई और बाद में इलाज के दौरान उसकी मौत हुई थी।
झारखंड राज्य पुलिस खेलकूद में जैप टीम बनी चैंपियन। सोलहवीं झारखंड राज्य पुलिस खेलकूद प्रतियोगिता बुधवार को संपन्न हो गई है। प्रतियोगिता में झारखंड सशस्त्र पुलिस जैप की टीम ओवरऑल चैंपियन रही। वहीं दक्षिणी छोटा नागपुर क्षेत्र रांची रेंज की टीम उप विजेता बनी है। समापन समारोह के मुख्य अतिथि विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो थे। मौके पर उन्होंने खेलों के सफल आयोजन के लिए सभी वरीय पुलिस पदाधिकारियों, खिलाड़ियों, प्रशिक्षकों और मैनेजरों का आभार व्यक्त किया है। इस अवसर पर DGP Anurag Gupta, ADG Sanjay Anand Latkar, ADG R K Malik भी उपस्थित थे। छत्तीसगढ़ के सीएम का जेएमएम और कांग्रेस पर निशाना। कुरडेंग के माइकल किंडो स्टेडियम में बीजेपी की परिवर्तन यात्रा में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णु देव साय एवं केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री सह रांची के सांसद संजय सेठ शामिल हुए। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णु देव साय ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, कई माह जेल में रहने के बाद जमानत पर हैं, फिर से मुख्यमंत्री बनकर जनता को गुमराह कर रहे हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस ने मिलकर राज्य को गर्त में भेज दिया। जनता में आक्रोश है। आने वाले विधानसभा चुनाव में जनता उन्हें सबक सिखाएगी। आने वाले विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। डबल इंजन की सरकार में विकास की रफ्तार दिखेगी। शहरी क्षेत्र के गांधी मैदान में भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन यात्रा का आयोजन किया गया। इस दौरान सभा का भी आयोजन किया गया। सभा में बारिश के बाद भी काफी संख्या में ग्रामीण मौजूद थे। कोल्हान में मैया सम्मान यात्रा का शुभारंभ आज से। महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा मंत्री बेबी देवी मैया सम्मान यात्रा के तहत चार दिवसीय कोल्हान प्रमंडल का सघन दौरा करेगी। उसके साथ मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी सह गांडे विधायक कल्पना सोरेन भी रहेंगी। बता दें वे 26 से 29 सितंबर तक कोल्हान में तीन दर्जन से भी ज्यादा जगहों पर जनसभा कर महिलाओं से रूबरू होंगी। गुरुवार को मैया सम्मान यात्रा के तहत उनके दौरे की शुरुआत बहरागोड़ा से होगी। गुरुवार को ही बहरागोड़ा के बाद वे घाटशिला के मऊ भंडार स्थित ताम्र प्रतिभा मैदान में एक आम सभा को संबोधित करेंगी। इसके बाद वे मुसाबनी, जादूगोड़ा, पोटका हाता, सुंदरनगर, करंडी, जुगसलाई पहुंचेंगी। इस दौरान जगह जगह उनका स्वागत होगा। वे उक्त जगहों पर सभा को संबोधित करेंगी। पलामू में बीजेपी पर बरसी कल्पना सोरेन बोली, बहुरूपिये घूम रहे। पलामू के मेदिनीनगर में झामुमो नेता कल्पना सोरेन ने मैया सम्मान योजना की तारीफ करते हुए कहा है कि सरकार ने मैया सम्मान योजना के माध्यम से पूरे झारखंड की महिलाओं को सम्मान देने का काम किया है। कल्पना ने कहा है कि सपने देखना जनता का काम, लेकिन उसे पूरा करना हेमंत दादा का काम है। मेदिनीनगर के शिवाजी मैदान में बुधवार को कल्पना सोरेन ने कहा है कि यहाँ की जनता के लिए अलग राज्य दिलाने का काम शिबू सोरेन ने किया।
कहा है कि यदि आज हम झारखंडी हैं तो यह शिबू सोरेन की देन है। बीजेपी के नेता सिर्फ कुर्सी पर बैठने के लिए काम करते हैं। झारखंड बनने के बाद सबसे ज़्यादा दिन शासन बीजेपी का रहा, लेकिन विकास नहीं हुआ। कल्पना सोरेन ने कहा है कि केंद्रीय मंत्री और दूसरे राज्य के मुख्यमंत्री झारखंड आ रहे हैं। हेमंत सोरेन अकेले नहीं हैं। झारखंड की बहनें, बेटी, माताएं सभी हेमंत सोरेन के साथ हैं। झारखंड पुलिस की तरह डॉक्टर को भी मिलेगा तेरह महीना का वेतन। सरकारी चिकित्सकों को भी पुलिस कर्मियों की तरह वर्ष में तेरह माह का मानदेय मिलेगा। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बुधवार को आईएमए झारखंड तथा झासा के पदाधिकारियों के साथ हुई बैठक में इसका आश्वासन दिया है। आईएमए तथा झासा के पदाधिकारियों को कहना था कि स्वास्थ्य सेवा भी पुलिस सेवा की तरह आकस्मिक सेवा है, इसलिए यह लाभ उन्हें मिलना चाहिए। बैठक में उत्तर प्रदेश की तर्ज पर 50 बेड तक के अस्पतालों को क्लिनिक एस्टेब्लिशमेंट एक्ट से मुक्त करने पर भी सहमति बनी है। इससे अधिक बेड के अस्पताल ही इस एक्ट के दायरे में आएंगे। इस संबंध में शीघ्र ही आदेश जारी कर दिया जाएगा। बैठक में स्वास्थ्य सचिव अजय कुमार सिंह एवं अन्य पदाधिकारी भी उपस्थित थे। एक पटरी पर आमने सामने आई चार ट्रेन। चक्रधरपुर रेल मंडल में ट्रेनों के लेट चलने से यात्री बेहद परेशान हैं। उधर से एक ही पटरी पर तीन ट्रेनों के सामने आ जाने से भी यात्री भयभीत रहे। रेलवे की कार्यप्रणाली से यात्रियों में भारी गुस्सा है। ऐसा ही एक नज़ारा बुधवार शाम को चक्रधरपुर रेल मंडल के गम्हरिया रेलवे स्टेशन के पास देखने को मिला। यहाँ कांटाबाजी हावड़ा इस्पात एक्सप्रेस को रेलवे ने तकरीबन एक घंटे तक रोक दिया। ट्रेन से बाहर उतरकर जब यात्रियों ने देखा तो उसके होश उड़ गए। इस्पात एक्सप्रेस के ठीक सामने एक वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन खड़ी थी। यात्रियों ने जब अपनी नज़रें और तेज की तो देखा है कि इस्पात एक्सप्रेस जिस पटरी पर खड़ी है उसी पटरी पर चार ट्रेनें खड़ी थी। चारों ट्रेन दो दो सौ मीटर के फासले पर खड़ी थी। यात्री इस बात से घबरा गए कि उनकी ट्रेन दुर्घटना से बच गई है। सीएम हेमंत ने वीसी के जरिए बरहेट के लोगों से कहा, हमारी सरकार लोगों की जरूरत को कर रही पूरा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रांची से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बुधवार को अपने विधानसभा क्षेत्र साहेबगंज जिले के बरहेट के आम जनता को संबोधित किया। सीएम ने लोगों से कहा है कि मौसम खराब होने के कारण मैं लाख प्रयास के बावजूद भी आप लोगों के बीच पहुंचने में सक्षम नहीं हो सके, लेकिन टेक्नोलॉजी आज इतना तरक्की कर लिया है कि आपके बीच भले ही नहीं जा सके, लेकिन आपसे रूबरू होकर आपसे सुख दुख की बात कर सकते हैं। इसलिए आज इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। सीएम ने बरहेट प्रखंड के भोगनाडीह के लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि हर व्यक्ति, हर जनमानस को रोटी, कपड़ा और मकान की आवश्यकता है। आज हमारी सरकार राशन, कपड़ा, अबुआ आवास योजना आदि के द्वारा लोगों की जरूरत पूरा कर रही है।
रक्षा मंत्री 26 को धनबाद में लोगों को करेंगे संबोधित। भारतीय जनता पार्टी की धनबाद प्रमंडल की परिवर्तन संकल्प यात्रा के अंतिम चरण में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 26 सितंबर को धनबाद आ रहे हैं। धनबाद के गोल्फ ग्राउंड में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होंगे। कार्यक्रम की तैयारी अंतिम चरण में चल रही है। गोल्फ ग्राउंड में पंडाल और स्टेज बनाए जा रहे हैं। पूर्व सांसद पीएन सिंह एवं विधायक राज सिन्हा सहित पार्टी के कई लोगों ने वहां पहुंचकर निरीक्षण किया। वहीं प्रशासन की ओर से सुरक्षा को लेकर भी तैयारी की जा रही है। झारखंड में 26 को भारी बारिश। झारखंड में अभी बारिश के आसार हैं। एक अक्टूबर तक राज्य में बारिश हो सकती है। इस दौरान गरज के साथ वज्रपात भी हो सकता है। इसे लेकर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें, झारखंड की राजधानी रांची में सुबह से ही मौसम का मिजाज बदला बदला सा है। वहीं दोपहर बाद ये सिलसिला जारी रहेगा। झारखंड के गढ़वा, लातेहार, हजारीबाग, गुमला और सरायकेला खरसावां जिले के कुछ भागों में अगले दो से तीन घंटे में गरज के साथ हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका व्यक्त की गई है। बता दें, सत्ताईस सितंबर तक वज्रपात हो सकता है। रांची समेत लगभग सभी जिलों में वज्रपात की आशंका है। वहीं झारखंड के उत्तर पूर्वी और उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं कहीं पर भारी बारिश हो सकती है। कहीं कहीं गरज के साथ वज्रपात भी हो सकता है। पलामू, गढ़वा, लातेहार और चतरा, देवघर, दुमका, धनबाद समेत अन्य जिलों में 26 अगस्त को भारी बारिश हो सकती है। झारखंड प्रदेश कांग्रेस मैनिफेस्टो कमेटी की बैठक। झारखंड प्रदेश कांग्रेस मैनिफेस्टो कमेटी की बैठक बुधवार को कमेटी के चेयरमैन बंधु तिर्की की अध्यक्षता में कांग्रेस भवन में हुई है। बैठक शुरू होने के पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने उपस्थित सदस्यों को झारखंड के सामाजिक आर्थिक पहलुओं को ध्यान में रखकर तथा विस्तृत अध्ययन के पश्चात ही घोषणा पत्र को अंतिम रूप देने का निर्देश दिया है। बंधु तिर्की ने कहा है कि झारखंड के सभी जिला और प्रखंडों में घूमकर वहां के लोगों से मिलकर उनकी राय जानकर ही घोषणा पत्र तैयार किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस का घोषणा पत्र हमेशा से आम जनता का घोषणा पत्र रहा है। घोषणा पत्र जनता की अपेक्षाओं के अनुरूप तैयार किया जाएगा और सरकार बनते हैं पूरी तरह से लागू किया जाएगा। हमारे नेता राहुल गांधी जी की भी यही सोच है कि जो भी चीज़ें घोषणा पत्र में शामिल करे उस पर खूब मंथन करे ताकि सरकार में आकर उससे बखूबी लागू कर सके। मैनिफेस्टो कमेटी युवा, महिला, किसान, मजदूर, आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग, सामान्य वर्ग के बीच जाकर उनसे संवाद करेगी, उनसे राय करेगी, उनकी राय का अध्ययन कर फिर हम लोग घोषणा पत्र में शामिल करेंगे। मलेशिया में फंसे मजदूरों की वतन वापसी को आगे आए सांसद चंद्रप्रकाश। गिरिडीह के सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी ने मलेशिया में फंसे झारखंड के 60 मजदूरों को भारत वापस लाने के लिए विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर से जरूरी कदम उठाने का आग्रह किया है। विदेश मंत्री को इस बात से अवगत कराया गया है कि झारखंड के 60 मजदूर मलेशिया में रोजगार करने गए हैं, लेकिन वहां मजदूरों को पिछले छह महीने से वेतन नहीं मिल रहा, भोजन के भी लाले पड़े हैं। मजदूरों की स्थिति दयनीय हो गई है। मजदूरों को लीड मास्टर इंजीनियरिंग एवं कंस्ट्रक्शन एसडीएन बीएचओ कंपनी द्वारा अनुबंध पर काम करने के लिए मलेशिया ले जाया गया था।
मजदूरों की स्थिति ऐसी हो गई है कि उनके पास न तो हवाई यात्रा के पैसे हैं और न ही भोजन पानी के साधन। कंप्यूटर ऑपरेटर संघ ने मंत्री के समक्ष रखी समस्या। झारखंड राज्य आउटसोर्सिंग कंप्यूटर ऑपरेटर संघ की प्रदेश स्तरीय कमेटी के सदस्यों ने बुधवार को मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी से मुलाकात की। सदस्यों ने मंत्री से वेतन विसंगति एवं अन्य मांगों के बारे में चर्चा की है। मंत्री को अवगत कराया गया है कि पूर्व में वित्त विभाग द्वारा कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए निर्धारित मासिक परिलब्धि समान रूप से राज्य के सभी कंप्यूटर ऑपरेटर को भुगतान किया जाता था, लेकिन विगत कुछ वर्ष से जैप IT के द्वारा वित्त विभाग द्वारा निर्धारित मासिक परिलब्धि के आलोक में वेतन का परीक्षण नहीं किया जा रहा, जिसके कारण सभी को आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। झारखंड बीजेपी लाएगी गोगो दीदी योजना। भारतीय जनता पार्टी राज्य में सरकार बनने पर गोगो दीदी योजना प्रारंभ करेगी। इसमें बालिका के जन्म के साथ ही मां और बेटी दोनों को सम्मान राशि देने का प्रावधान होगा। हालांकि सम्मान की राशि कितनी होगी इसकी घोषणा अभी नहीं की गई। इसकी जानकारी भाजपा के संकल्प पत्र में मिलेगी। इस स्कीम के जरिए भाजपा Hemant Soren की मैया सम्मान योजना को टक्कर देने की तैयारी में है। बता दें, असम के मुख्यमंत्री और झारखंड भाजपा के सह चुनाव प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने मंगलवार को इसकी जानकारी देते हुए कहा कि सितंबर महीने से ही इसके लिए भाजपा कार्यकर्ता लोगों के घर जाएंगे और फॉर्म भराकर संबंधित कार्यालय में जमा करेंगे। झारखंड पुलिसकर्मियों के पास 12 जिलों में काम करने का अवसर, करे ऑनलाइन आवेदन। झारखंड पुलिसकर्मियों के पास 12 जिलों में काम करने का सुनहरा अवसर है। इच्छुक पुलिसकर्मी इन जिलों में काम करने के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसको लेकर झारखंड पुलिस मुख्यालय ने आदेश जारी कर दिया है। बता दें, जारी आदेश के मुताबिक गढ़वा, पलामू, लातेहार, चाईबासा, चतरा, लोहरदगा, सिमडेगा, खूंटी, गुमला, साहिबगंज, गोड्डा, पाकुड़ और जामताड़ा के अलावा जंगल वारफेयर स्कूल नेतरहाट और सीटीसी मुसाबनी में सिपाही और हवलदार को पदस्थापित किया जाना है। जो पुलिसकर्मी इन जगहों पर जाने को इच्छुक हैं वे आवेदन कर सकते हैं। मुफ्त बालू योजना में चल रहा बड़ा खेल। झारखंड में राज्य सरकार ने जैसे ही गरीबों को मुफ्त बालू देने की घोषणा की है, बड़े पैमाने पर फर्जी आवेदनकर्ताओं की कतार लग गई है। मुख्यमंत्री Hemant Soren की घोषणा के बाद अभी तक झारखंड राज्य खनिज विकास निगम को करीब 1400 आवेदन मिले हैं, जिसमें से अधिक आवेदन गलत लोगों के हैं। ऐसे लोग जो निर्धारित मानकों पर सही नहीं उतर रहे। सरकार ने घोषणा किया है कि गरीबों को 2000 सीएफटी तक बालू मुफ्त मिलेगा, लेकिन उन्हें ढोने का प्रबंध खुद करना होगा। बता दें, निर्धारित मानदंड के अनुसार मुफ्त बालू के लिए लाभुक का गैर आयकर दाता होना जरूरी है। इसके लिए उसे सिर्फ अपने पैन कार्ड की छाया प्रति जमा करानी होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.